Hello friends, welcome to our channel Effective Study. आज हम देखेंगे LCM और HCF को एक ही मैथमेटिक्स की Trick से करने का तरीका क्या है। जनरली हम LCM को जब करते हैं तो आप गुणनखंड विधि से करते होंगे, जिसे कि हम फैक्टर मेथड भी कहते हैं। इसमें आप फैक्टर करते हैं। और अगर आपसे HCF निकालने को कहा जाए तो आप भाग विधि से करेंगे, है ना, यानी कि कंटिन्यूअस डिवीजन मेथड जिसे कहते हैं। जैसे कि आप LCM निकालते हैं कि आप फैक्टर करते हैं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल 12, 15 और 30। LCM आपसे कहा गया तो आप इनके फैक्टर करके निकालेंगे, और HCF अगर आपसे कहा गया तो आप छोटी वैल्यू का उससे बड़ी वैल्यू में आप डिवाइड देंगे, 1 टाइम्स जाएगा, 3 बचेगा, 3 का 12 में देंगे, 4 टाइम्स जाएगा, और फिर इस तरीका आप वापस से जो लास्ट वैल्यू है 30 उसमें देंगे तो 10 टाइम्स जाएगा। तो इस तरह से आप इसको करते हैं तो HCF आपको 3 मिल गया, और LCM निकालने को कहा गया तो आप इसके फैक्टर करेंगे। तो दोनों को आप अलग-अलग दो तरीके से करते हैं। जब एक ही सवाल में अगर दो चीजें पूछी जाएं तो आपको डबल मेहनत करनी पड़ती है। तो आज के इस मेथड में हम डबल मेहनत नहीं करने वाले, हम सबको एक ही तरीके से करेंगे। देखिए तो वो कैसे करेंगे। चलिए फॉर एग्जांपल हम एक फर्स्ट एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए हमको 28 और 32 इनका LCM और HCF दोनों ही निकालने हैं, तो कैसे निकालेंगे? जिस तरह से आप फैक्टर करते हैं उस तरह से यहाँ लाइन ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद उसके बाद किसी भी प्राइम फैक्टर से आप डिवाइड दीजिए इसमें, यानी कि अभाज्य संख्या से, तो 2 का जाएगा 14 टाइम्स और 32 में 16 टाइम्स, फिर 2 का जाएगा 14 में 7 टाइम्स और 16 में 8 टाइम्स। लेकिन अब किसी कॉमन संख्या का डिवाइड नहीं जाएगा, ठीक है ना। इन 7 और 8 में ऐसा कोई भी कॉमन संख्या नहीं है जिसका इन दोनों में भाग जाए। तो 2 और एक और 2 ये दोनों क्या थे, वो कॉमन संख्याएं थी जिनका दी गई सभी संख्याओं में पूरा पूरा भाग जा रहा था, यानी कि ये दोनों काम करेंगे HCF का। तो अगर आपसे HCF पूछा जाए तो आप इन दोनों संख्याओं का मल्टीप्लाई कर दें, ये वो संख्याएं हैं जिनका दी गई सभी संख्याओं में भाग जा रहा था। लेकिन जैसे ही सभी संख्याओं में भाग जाना बंद हो जाएगा तो वैसे ही आप सभी का मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको LCM मिल जाएगा। जैसे two into two into seven into eight, आप सभी का मल्टीप्लाई कर दीजिए, इनका मल्टीप्लाई आएगा 224। तो इस तरह से आपको HCF भी इसी मेथड से मिल गया और LCM भी इसी मेथड से मिल गया। हमने क्या किया, जब तक कॉमन संख्याओं का भाग जा रहा था तो उन सभी का मल्टीप्लाई कर दोगे कॉमन संख्याओं का तो आपको HCF मिल जाएगा। लेकिन अगर सभी में कॉमन संख्या अगर कोई नहीं है तो फिर आप इन सभी का गुणा कर दीजिए, आपको LCM मिल जाएगा। जैसे कि एक और एग्जांपल देखें हम, ये दो ही संख्या थी, अब तीन संख्याओं का देखते हैं हम। मान लीजिए 35, 45 और 60, इनका LCM और HCF आपसे दोनों निकालने को कहा गया। तो इनमें किस कॉमन संख्या का भाग जा रहा है, 5 का जा रहा है। 35 में 7 टाइम्स गया, 45 में 9 टाइम्स और 60 में 12 टाइम्स गया।
तो फाइव ही ऐसी इकलौती कॉमन संख्या है जिसका इन सभी में भाग गया। इसके बाद कोई और कॉमन संख्या है जिसका इन तीनों में भाग जाएगा? नहीं, तीनों में भाग जाने वाली कोई भी कॉमन संख्या नहीं है। तो यहाँ से आपको HCF तो मिल गया फाइव, एक ही संख्या है तो केवल वही, एक से ज्यादा होती तो उनका मल्टीप्लाई कर देते। लेकिन अब LCM की बात अगर हम करें तो तीनों में तो कोई कॉमन संख्या नहीं है, लेकिन इन दोनों में तो है। तो अभी इसको आगे कंटिन्यू हम करेंगे। थ्री का जाएगा, सेवन में नहीं जाएगा तो सेवन को सेवन लिखेंगे, नाइन में जाएगा थ्री टाइम्स, ट्वेल्व में जाएगा फोर टाइम्स। चलिए अब तीनों में से किन्हीं दो में भी अब कोई कॉमन संख्या नहीं है तो आप इन सभी का मल्टीप्लाई कर दीजिए। Five into three into seven into three into four. Multiply करने का शॉर्ट Trick ये है कि अगर फाइव आ रहा है तो फाइव को आप हमेशा इवन नंबर यानी कि सम संख्या से ही मल्टीप्लाई करें, जिससे कि आपको लास्ट में एक जीरो मिल जाएगा। तो बाकी सभी का मल्टीप्लाई अलग कर लें। Three into seven twenty one into three sixty three और five into four twenty, sixty three का ट्वेंटी में हम करेंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स और एक जीरो आ जाएगा। तो बारह सौ साठ यहाँ पर LCM हो गया और पांच जो है वो HCF हो गया। यानी कि दोनों ही हमने एक ही मेथड से कर लिए, तो एक ही सवाल में हमको दोनों निकालने हैं। आप ये मेथड करेंगे। हम एक लास्ट एक और एग्जाम्पल देखें इसके लिए, जैसे कि thirty six, sixty, eighty four और नाइन्टी, इन सभी का हमको HCF भी निकालना है और LCM भी निकालना है। तो कोई कॉमन संख्या जिसका इन सभी में डिवाइड जा रहा है वो है टू। टू का दिया एटीन, इसमें जाएगा थर्टी टाइम्स, फोर्टी टू और फोर्टी फाइव। इसके बाद कोई कॉमन संख्या जिसका इन सभी में जा रहा है तो कॉमन संख्या थ्री है जिसका इन सभी में डिवाइड जा रहा है, थ्री का सिक्स टाइम्स, टेन, फोर्टीन टाइम्स और फिफ्टीन टाइम्स। इसके बाद कोई और कॉमन संख्या जिसका इन सभी में भाग जा रहा है, टू का देंगे तो टू का इन तीनों में जाएगा, इसमें नहीं जाएगा। थ्री का सिक्स और फिफ्टीन में जाएगा केवल, तो फोर फाइव आगे ऐसी कोई भी अभाज्य संख्या हमारे पास नहीं है जिसका इन सभी में भाग जाएगा, केवल इन दोनों का जा रहा है सभी में भाग। तो HCF आपको यहीं से मिल गया टू इंटू थ्री सिक्स, इनका HCF है। जबकि LCM की बात करें यानी कि लघुत्तम की अगर हम बात करें तो अभी सब में नहीं जा रहा, लेकिन दो या तीन में तो जा रहा है किसी कॉमन संख्या का डिवाइड, तो हम उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी डिवाइड को टू का देंगे तो सिक्स में जाएगा, टेन में जाएगा, फोर्टीन में जाएगा, फिफ्टीन में नहीं जाएगा, तो उसको जैसे का तैसा लिख देंगे। अभी और जा रहा है थ्री का जाएगा वन टाइम्स, फाइव में नहीं जाएगा, सेवन में नहीं जाएगा, फिफ्टीन में जाएगा, और फाइव का और जाएगा फाइव, सेवन में नहीं जाएगा, इस फाइव में जाएगा। तो इन सभी का मल्टीप्लाई आप कर दिए कर दीजिए तो आपको LCM मिल जाएगा यहाँ से, यानी कि लघुत्तम मिल जाएगा। तो वो क्या मिलेगा, क्या करना होता है हमको, फाइव का तो आप हमेशा किसी भी इवन नंबर में सम में मल्टीप्लाई कीजिए, बाकी सबका अलग कर लीजिए। Seven into three twenty one into three sixty three into two one twenty six और फाइव इंटू टेन का जीरो और आ जाएगा, तो वन ट्वेंटी सिक्स और जीरो बारह सौ साठ, इसका LCM भी बारह सौ साठ आया है। तो इस तरह से आप एक ही फैक्टर मेथड से HCF भी निकाल सकते हैं और LCM भी निकाल सकते हैं। आपको अलग से HCF निकालने के लिए भाग विधि नहीं करनी है। तो उम्मीद है आपको ये ट्रिक, ये मेथड पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। और आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और भी चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके नज़दीक जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक कीजिए। उससे होगा ये कि आपको वीडियो का अपडेट तुरंत मिलेगा और आप हमारे वीडियो देखकर एग्जाम में सफलता प्राप्त कर पाओगे। तो तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।